हेलो एवरीवन, मैं vishwajeet singh आप सभी का The E Nub पर स्वागत करता हूं। दोस्तों, आज की इस वीडियो के अंदर में हम MA History MHI-01 का लेसन नंबर 20 पढ़ने वाले हैं, जिसके अंदर में हम बात करेंगे सामंतवाद पर विभिन्न दृष्टिकोणों के बारे में। अलग-अलग इतिहासकार के द्वारा समय के अनुसार अलग-अलग अवधारणा रखी गई, सामंतवाद उनके अनुसार इस प्रकार का है, इस तरह से बताया गया। देखो, सामंतवाद के जो क्वेश्चन है वो दो कॉन्सेप्ट में बनकर आते हैं। पहला तो कॉन्सेप्ट ये रहता है कि सामंतवाद यूरोप के अनुसार किस प्रकार का है, ठीक है, यूरोप को, यूरोप में सामंतवाद को किस प्रकार से देखा गया, किस तरह से प्रस्तुत किया गया, इंग्लैंड, यूरोप, ब्रिटेन, ये सारी जगहों पे सामंतवाद किस प्रकार का था। दूसरा जो क्वेश्चन इसके अंदर में बनता है वो भारतीय संदर्भ में होता है कि भारत के अंदर में सामंतवाद किस प्रकार का है। तो आपको दोनों कॉन्सेप्ट को माइंड में सेट करके चलना है कि यहाँ पर क्या लिखना है और यहाँ पर क्या लिखना है। देखो, सामंतवाद का जो टॉपिक है वो most important topic of the पूरा लेसन मान लो ये चलता है। रीज़न ये रहता है कि अगर आप पिछले 10 साल के क्वेश्चन पेपर की रफली स्टडी करो, एनालाइज करो, तो आपको ये समझ में आएगा कि 10 साल में 20 बार IGNOU के अंदर में एग्जाम हुए, साल में 2 बार एग्जाम होते हैं और ऑलमोस्ट 20 बार में से 15 बार सामंतवाद से रिलेटेड क्वेश्चंस रिपीट होते हैं। ठीक है, तो बहुत इंपॉर्टेंट पूरा यूनिट है सामंतवाद का, 4 से 5 चैप्टर है, तो अच्छे से समझना है आपको। आज का जो हमारा ये वीडियो होने वाला है ये सेकंड पार्ट के ऊपर में होने वाला है। ठीक है, ये वीडियो का सेकंड पार्ट है। अगर अभी तक आपने फर्स्ट पार्ट नहीं देखा है तो जरूर देखें, जिससे आपको पहला पार्ट समझ में आए, फिर आप सेकंड पार्ट को भी इजीली समझ पाओगे। फर्स्ट पार्ट के अंदर में हमने सामंतवाद किस तरह से उदय हुआ यूरोप के अंदर में, उसके बारे में हमने डिस्कस किया था कि यूरोप में सामंतवाद आया कैसे। वहां पे हमने इस्लामिक कॉन्सेप्ट को भी समझा कि इस्लाम के कारण से सामंतवाद किस प्रकार से उदय हुआ, और पिरेन जिनकी अवधारणा को हम स्टडी कर रहे थे तो वहां पे हमने समझा कि पिरेन की अवधारणा क्या थी सामंतवाद को लेकर, किस तरह से उन्होंने आइडेंटिफाई किया कि सामंतवाद का उदय किस प्रकार से हुआ। ठीक है, तो ये हमने समझा और बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक रहता है, पिरेन की अवधारणा को लेकर आ जाता है क्वेश्चन अक्सर। ठीक है, आज का जो हमारा सेकंड पार्ट है उसके अंदर हम बात करेंगे mark block के अनुसार सामंतवाद किस प्रकार से है। ठीक है, mark block ने सामंतवाद को कैसे एक्सप्लेन किया उसके बारे में हम डिस्कस करेंगे, तो ये हमारा सेकंड पार्ट होने वाला है। और थर्ड पार्ट के अंदर में हम वीडियो के अंदर में बात करेंगे जॉर्ज डूबी, ठीक है, जो एक इतिहासकार थे, उनके अनुसार सामंतवादी क्रांति की अवधारणा क्या थी। ठीक है, उन्होंने सामंतवाद को एक क्रांति के तौर पे कैसे देखा उसके बारे में यहाँ पे हम डिस्कस करेंगे। चलिए हम स्टार्ट करते हैं अपने वीडियो को। और वीडियो को स्टार्ट करने से पहले आप सभी व्यूअर्स से एक रिक्वेस्ट है, सभी Students से एक रिक्वेस्ट है, अगर हमारे चैनल पे आप न्यू हैं, फर्स्ट टाइम आए हैं या फिर अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया है, तो आप सभी Students से मैं एक रिक्वेस्ट करूंगा कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें। और सब्सक्राइब करने से हमें मोटिवेशन मिलता है, हम और अच्छे से मेहनत करते हैं और धीरे धीरे आपके लिए और इम्प्रूव करने की कोशिश करते हैं, जिससे आपको अच्छी क्वालिटी के कंटेंट मिल सके। आप हमारे अगर फर्स्ट वीडियो को कंपेयर करोगे आज की इस वीडियो से तो आपको बहुत सारी चीज़ें चेंजेस मिलेंगी, वे ऑफ एक्सप्रेशन भी, वे ऑफ जो वीडियोज़ हैं वो बहुत सारी चीज़ें चेंज मिलेंगी आपको, बहुत सारी चीज़ें इंप्रूवमेंट मिलेंगी उसमें। तो रीज़न ये है कि जब जब आप सब्सक्राइब कर रहे होते हो, जितने ज़्यादा नंबर्स हो रहे होते हैं, हमें मोटिवेशन मिलता है कि हाँ इतने लोग हैं देखने वाले, तो उसके हिसाब से हम अपने आप को इंप्रूव करने की कोशिश करते हैं। तो मैं आप सबसे रिक्वेस्ट यही करूँगा कि सब्सक्राइब जरूर करें और एक चीज़ और रिक्वेस्ट यहाँ पे है कि अगर आप पढ़ रहे हो, सही से पढ़ना चाहते हो, तो अपनी नोटबुक लेकर बैठे, बुक लेकर बैठे। जितने भी ये चीज़ें लिखी हुई इस पीडीएफ के अंदर में सारे आपके बुक में से लिया गया है, ठीक है। तो आप अपना नोटबुक बुक लेकर बैठे जिससे आप इजीली कनेक्ट कर सके और उसको समझ सकें। चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं यहाँ पर। तो वीडियो के अंदर में हम बात करने वाले हैं कि mark block के अनुसार सामंतवाद क्या है, mark block ने सामंतवाद को किस तरह से एक्सप्लेन किया। तो mark block है कौन भाई? तो mark block एक फ्रांसीसी इतिहासकार हैं, ठीक है, और उनकी जो विचारधारा है वो सामंतवाद को लेकर थोड़ी अलग रही। पिरेन की अवधारणा से अगर देखोगे, पिरेन की जो विचारधारा आती है उससे काफ़ी ज़्यादा वहाँ पे डिफरेंट देखने के लिए मिलता है। यहाँ पे mark block कहते हैं कि वैधानिक विचारधारा और आर्थिक तत्वों से प्रभावित सामंतवाद की अवधारणा से अलग हटते हुए इस परिघटना की एक नई व्याख्या की। अब देखो, अगर आप पिरेन की अवधारणा को हमने पढ़ा था कल की वीडियो में, जिसके अंदर में पिरेन की जो पूरी अवधारणा थी वो आर्थिक तत्वों को ऊपर बेस्ड थी कि अगर व्यापार बंद हो गया, ठीक है, तो उन्होंने ये चीज़ें अल्टरनेटिव तौर पे ये चीज़ें अपनाई और उसके कारण से सामंतवाद का उदय हुआ, ठीक है। पिरेन की अवधारणा टोटल इस पे बेस्ड थी कि भूमध्य सागरीय के जो आसपास का जो क्षेत्र था वो वहाँ पर व्यापार बंद हुआ, उसके कारण से आर्थिक तत्व क्या हुए, इंपैक्ट हुए, प्रभावित हुए और उसके बाद सामंतवाद का उदय हुआ। पर जब हम mark block का पढ़ते हैं तो mark block के अंदर में ये चीज़ें हट वहाँ से अलग हुई थोड़ी सी और उन परिघटनाओं को छोड़कर नई व्याख्याओं के साथ में सामंतवाद को उन्होंने एक्सप्लेन किया। इसके में नई व्याख्या क्या आती है कि व्यक्ति और व्यक्ति के बीच में गठबंधन माना। जो सामंतवाद है, वाद है क्या है, व्यक्ति और व्यक्ति के बीच में, मतलब दो व्यक्तियों के बीच में गठबंधन के तौर पर देखा उन्होंने। ब्लॉक के अनुसार सामंतवाद एक ऐसा सामाजिक परिवेश है जिसमें भूसंपदा के अधिकारी के विभाजन के द्वारा राजनीतिक सत्ता का विस्तार किया गया। अब देखो, पहले इसमें ना अगर आप सामंतवाद का जो मीनिंग है ना, अगर आप उसको समझ जाओगे तो आप पूरा ये जो जितना भी लिखा हुआ पीडीएफ के अंदर में सब कुछ इजीली समझ में आएगा। तो कितने व्यूअर्स हैं, देखते हैं कि कितने व्यूअर्स को पता है कि रियल मीनिंग ऑफ सामंतवाद क्या होता है, व्हाट इज फ्यूडलिज्म। आप उसको कमेंट करके आंसर दीजिए। जो मेरे शब्दों में फ्यूडलिज्म का अर्थ ये है कि एक छोटा सा भूमि का टुकड़ा जिस पे किसी को हम अधिकार दे देते हैं कि आज से ये आपका है, कुछ शर्तों के साथ में, ठीक है। ये सिंपल सा आसान शब्दों में सामंतवाद का मेरे लिए मतलब बनता है। तो यहाँ पे सेम चीज का आता है कि भूसंपदा के अधिकारों का विभाजन करना। अब मान लो पूरा बड़ा सा जमीन था, वो मेरा ही था, ठीक है, मैंने क्या किया, इसको दो पार्ट में बांट दिया। दो पार्ट में एक छोटा वाला पार्ट क्या किया, किसी और को दे दिया। तो भूसंपदा के अधिकार, जो मेरा अधिकार था जमीन के ऊपर में, उसको हमने क्या किया, विभाजन किया, बांट दिया। बांटने के बाद क्या हुआ, जो राजनीतिक सत्ता है, अब उसने मुझे बांटने के साथ साथ मैंने उसको कुछ पावर्स भी दी कि आप इस जमीन के साथ में ये चीजें कर सकते हो। तो क्या हुआ सर, राजनीतिक सत्ता का क्या हुआ, विस्तार हुआ। तो ये चीजें यहाँ पर बताई जाती है mark block के अनुसार। पर वहीं पर जब आप पिरेन से कंपेयर करते हो, पिरेन जो कल में हमने वीडियो में पढ़ा था, पिरेन की अवधारणा, वहां पे कंपेयर करोगे तो वहां पे ज्यादातर जो चीजें बताई गई वो आर्थिक तत्वों को लेकर बताई गई कि किस तरह से इकोनॉमिक इंपैक्ट के कारण से सामंतवाद आया, ठीक है, समझ में आता है।
और आगे हम बात करते हैं, व्यक्तिगत सुरक्षा और अधीनता का संबंध विकसित हुआ, ठीक है, व्यक्तिगत सुरक्षा और अधीनता का संबंध विकसित हुआ। परिवार एकता और सामंतवाद के संबंधों की परीक्षा करते हुए ब्लॉक ने कहा कि सामंतवाद के विकास के साथ साथ कुबनई संबंध के बंधन धीरे धीरे मजबूत हुए। कुबनई संबंध क्या होता है? कुब कुनबाई, कुनबाई मतलब होता है एक तरह से आप मान लो जो कबीले लोग होते हैं ना उनको कहते हैं कुंबा, कुनबई। तो उसके संबंध मजबूत हुए धीरे धीरे, ये भी वहां पे सामंतवाद के अंदर में mark block का कहना था। mark block ये भी कहते हैं कि जो सामंतवाद के विकास के जो विकास जैसे जैसे ग्रो हो रहा था तो जो आपसी कबीलों का जो संबंध थे वो धीरे धीरे मजबूत होते जा रहे थे, ठीक है। वो पारिवारिक एकता और सामंतवाद का जो परीक्षण था वो पारिवारिक एकता के ऊपर में बेस्ड था, ये भी mark block का मानना था। अब देखो यहाँ पे एक रक्त संबंध के बारे में बात करते हैं, जो ब्लड रिलेशन होता है रक्त संबंध, उसके बारे में भी यहाँ पे mark block बोलते हैं। mark block कहते हैं कि रक्त संबंध पर समूहों द्वारा समूह बनाए गए, ठीक है, जो रक्त संबंध के बेस पे ना अलग अलग तरह के समूह बनाए गए, एक व्यक्ति की सहायता और संरक्षण का आधार बना, ठीक है। अब रक्त सम, रक्त संबंध के बेसिस पे समूह बनाए गए, सबसे पहले तो समूह बनाया गया, फिर समूह के ऊपर में क्या हुआ, वो व्यक्ति की सहायता और संरक्षण का आधार बना समूह, ठीक है। उसके साथ साथ में यहाँ पे देखा गया कि सुरक्षा देने की जो राज्य की भूमिका थी इसका कारण बना शक्ति, मतलब राज्य की भूमिका, राज्य अपने आप को कह रहा है कि मैं सुरक्षा दूंगा तुम्हें, ठीक है, वो कह रहा है कि मेरे पास शक्ति है मैं सुरक्षा दूंगा, तो उसका कारण बना कि ये ब्लड रिलेशन को बहुत इंपॉर्टेंस माना गया। अब देखो यहाँ पे भी इसके अंदर में और चीजें बता रहा है कि रक्त संबंध के आधार पर होने वाली लड़ाइयां इसे बड़ी आसानी से प्रभावित तरीके से लामबंद किया गया, रोका गया, ठीक है, उसको डिफेंड किया गया, ये चीजें रक्त संबंध के आधार पर। अब क्या होता था कि यार इसमें मेरा भाई लड़ रहा है, ठीक है, तो मैं भी लड़ूंगा, मेरे भाई को कोई मार रहा है मैं भी जाऊंगा मारने के लिए, ठीक है। इस तरह की गर्मी आती है, आजकल तो बहुत चल रहा था, पर ऐसी चीजें गर्मी वाली ना शांत होना जो बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, यूजफुल नहीं होती है, ठीक है। तो ये रक्त संबंध के आधार पर उसको भी सामंतवाद से जोड़कर यहाँ पे mark block ने बताया। ये राज्य के स्वामित्व अधिकारों से बंधा नहीं था, ठीक है, ये राज्य, ये ऐसा नहीं होता था कि राज्य के प्रति वो पूरा बहुत बहुत ज़्यादा वफादार है, ऐसा नहीं होता था। उसके पास खुद के अपने स्पेशल राइट्स होते थे जो राजा द्वारा या फिर जो भी भूमि का मेन अधिकारी था उसके द्वारा दिया जाता था। इस आर्थिक गठबंधन का एक महत्वपूर्ण पक्ष यह है कि कई घरों को मिलाकर एक भाईचारा कायम हुआ जो ना केवल एक छत के नीचे रहा करते थे और एक खेत जोता जोतते थे। अब देखो क्या हुआ ना, सामंतवाद से पहले क्या था, राजा के अंडर में पूरा वो था, पर सामंतवाद जब आया तो राजा ने बोला देखो इधर की जमीन ये पूरी तुम्हारी है, ठीक है। आप ना पता है देखो ये जितने भी सामंतवाद के टॉपिक हैं और ज़्यादातर जो MA History के टॉपिक है ना उसको आप एक वेब सीरीज से कवर कर सकते हो। एक वेब सीरीज देखो पर ध्यान से देखो और उससे ऑलमोस्ट आपका ना ज़्यादातर डाउट्स क्लियर हो जाएंगे उस वेब सीरीज को अगर सही तरीके से समझते हो कि सामंतवाद क्या होता है। तो उस वेब सीरीज का नाम है गेम ऑफ थ्रोन, ठीक है। मैं कई बार एग्जांपल देता हूँ गेम ऑफ थ्रोन का, तो Students ये भी बोलते हैं कि सर आप हर बार गेम ऑफ थ्रोन का एग्जांपल क्यों दे रहे हो, क्योंकि वो खुद में ही एक वेब सीरीज नहीं है, अगर आप उसको देखोगे ना तो खो जाओगे उसके अंदर में। और दूसरी चीज़ क्या है, गेम ऑफ थ्रोन के अंदर में एक इंसाइक्लोपीडिया की तरह बहुत सारा नॉलेज है, ठीक है। रियली अगर आप उसको इंटरेक्ट करोगे ना, अपने आप से रिलेट करोगे कि किस तरह से चीज़ें चल रही हैं। तो वो गेम ऑफ थ्रोन के अंदर में भी क्या होता है कि एक व्यक्ति को मान लो किसी जगह का बना दिया राजा कि भाई ये बंदा राजा है वहाँ का, वो सबको रेगुलेट करेगा। तो राजा कैसे, वो पैदा थोड़ा ना हुआ राजा के तौर पे, उसको जो किंग था ना उसके थ्रू वो जमीन दी गई। तो एक तरह से सामंत उसको बनाया गया कि वहाँ पे वो सामंत है। वो सामंत होने के कारण से क्या हुआ, उसके पास स्पेशल राइट्स आ गए कि उसके सामंत एरिया के अंदर में जितनी भी ज़मीन है वो सारी उसकी है, ठीक है। तो यहाँ पे वही कहता है कि एक भाईचारा बना, आपस में सारे भाई बहन की तरह रहने लगे कि हाँ ये हमारा राजा एक्सेप्ट किया उसने, सारे मिलकर एक साथ काम करने लगे, एक खेत को जोतने लगे, एक घर में रहने लगे। तो इस तरीके से ये चीज़ें रहती हैं, ठीक है। अगला हम बात करते हैं यहाँ पे कि सामूहिक रूप से अपने अधिपत की सेवा करने के और बकाये भुगतान के एक बकाये भुगतान करने की इनकी सामूहिक जिम्मेदारी होती थी। अब देखो जिसके अंदर में वो रह रहे हैं, जो सामंत बना मेन, उसकी सेवा करना, बकाये भुगतान को, बकाया जो भी बकाया है, जो बाकी रह गया उसका भुगतान करना है कि सामूहिक जिम्मेदारी होती थी। ये नहीं होता था एक व्यक्ति भुगतान करेगा जो भी बकाया है। तो इस तरीके से ये चीज़ें चलती थी सामंतवाद के अंदर में। ब्लॉक का मानना था कि मानव संबंध का सिद्धांत जिसमें एक व्यक्ति अपने आप को एक दूसरे शक्तिशाली व्यक्ति के प्रति समर्पित कर देता है, पूरे सामंती समाज में फैला हुआ था। अब देखो mark block ने माना कि मानव संबंध बहुत इंपॉर्टेंट सिद्धांत है, जिसके अंदर में क्या होता था कि एक व्यक्ति अपने आप को दूसरे शक्तिशाली व्यक्ति के प्रति समर्पित कर देता था कि ये पावरफुल बंदा है, मैं इसके लिए डिनोटेड हूँ, समर्पित हूँ, भाई जो मर्जी कर ले, ठीक है। और इसी को पूरे समा, सामंती समाज के अंदर में फैला फैला हुआ माना जाता था। आमतौर पर सेनाधिकारी उच्च वर्ग के पद के सदस्य होते थे, ठीक है। जो सेना के अधिकारी होते थे उच्च वर्ग के सदस्य हुआ करते थे, जिसमें महा मातहत, मातहत क्या होता है, सर्व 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 डोमिनेट कहते हैं, मतलब जो छोटे अधिकारी होते थे ना, जो छोटे सैनिक हुआ करते थे उनको बोलते हैं, ठीक है। मुझे बोलने नहीं आ रहा वर्ड, तो ये चीज़ें यहाँ पे कहते हैं मातहत, हिंदी में उसको मातहत बोलते हैं और इंग्लिश के अंदर में आपको लिखा हुआ है। उनके वासल, वासल मतलब होता है भेड़ बकरियां, ठीक है। वासल काम क्या करते थे और उनके ऊपर पूरी आश्रित रहते थे। देखिए देखो मेन क्या होता था, जो सेना के जो उच्च अधिकारी होते थे वो तो उच्च वर्ग के सदस्य हुआ करते थे, पर जो छोटे छोटे जो सोल्जर्स हुआ करते थे और उनके साथ में काम करने वाले दूसरे जो लोग होते थे, भेड़ बकरियां जो चराया करते थे, वो पूरी तरह से उनके ऊपर आश्रित होते थे, ठीक है, कि बड़ा जो कह रहा है उसी के ऊपर, उसके अनुसार वो चलते थे, मतलब वो पूरी तरह से ना उनके ऊपर निर्भर होते थे। आप किसी कंपनी में जॉब करने के लिए जाते हो, ठीक है, तो आप मान लो किसी के अंडर में आपको बोला गया कि आप इस व्यक्ति के अंडर में काम करोगे, तो स्टार्टिंग के काफ़ी समय तक तो आप ना उसके ऊपर पूरी तरह से डिपेंडेंट होते हो कि अगर उसने बोल दिया ना कि आज ये काम करना है तो करेंगे, अगर उसने नहीं बोला नहीं करेंगे, सिंपल सी बात है। तो सेम चीज़ यहाँ पे डिफाइन किया जा रहा है कि किस तरीके से चीज़ें चलता था। यहाँ पे ऊपर वाले इस वाले पॉइंट को आप लेकर ना यहाँ पे बाकी पॉइंट्स को समझ सकते हो, जिसमें mark block ने मानव संबंध के बारे में बात किया कि एक व्यक्ति अपने आप को दूसरे शक्तिशाली व्यक्ति के लिए समर्पित कर देना। जहां पे ये लगता था कि व्यक्ति को ना कि ये व्यक्ति मेरे से ज्यादा शक्तिशाली है, तो उसको बोलता था आज से मैं तेरा, जो तू बोलेगा मैं करूंगा, ठीक है। तो वो सब उसके हुक्म के गुलाम के तौर पर यहाँ पे रहता था।
इस युग की राजनीतिक जरूरतों और मानसिक परिवेश के कारण से आज्ञा पालन और सुरक्षा के आदान प्रदान की विशेष महत्व रहा। अब देखो, राजनीतिक जरूरत भी थी कि भाई, और लोगों की मेंटेलिटी भी इस तरह से बनती चली गई कि आज्ञा पालन करना है, जो बंदा बड़ा वाला बोलेगा उसी को हमें मानना है, और साथ साथ में क्या होता था, वो बंदा सुरक्षा भी देगा, ठीक है, और सुरक्षा के आदान प्रदान मुझे जरूरत पड़ने पर मेरा वो यूज़ भी करेगा, जिसके कारण से इस तरह की व्यवस्था बनती चली गई, ठीक है। कृषि व्यवस्था में मुद्रा विनिमय की प्रथा काफ़ी सीमित थी, ठीक है। मुद्रा विनिमय का आधार कम था, विनिमय प्रणाली को ज़्यादा उपयोग किया जाता था कृषि प्रथा के अंदर में, ये तो आपके पिनेर ने भी बताया था। वेतन के बदले में जमीन दी जाती थी, अगर किसी को वेतन चाहिए होता था उसके बदले में जमीन दे दिया जाता था। दूसरी ओर समाज का निचला तबका व्यक्तिगत निर्भरता गुलामी के गुलामी की गुलामी के कई प्रकार के संबंधों से बंधा हुआ था, ठीक है। जो निचला तबका था वो गुलामी के कई तरह के संबंधों से बंधा हुआ था। इस व्यवस्था में इन्हें अपने मालिक को की चाकरी करनी पड़ती थी, मालिक की एकदम गुलामी करनी पड़ती थी, उनमें जमकर उनसे जमकर काम लिया जाता था। दूसरी ओर इन्हें संरक्षण देने वाले व्यक्तियों के पास अपार प्राधिकार होते थे, ठीक है, बहुत तरह के अधिकार हुआ करते थे जो, जो इनको संरक्षण देते थे। उन्हें ढेर सारा राजस्व भी मिलता था उसके बदले में, ठीक है। ब्लॉक कहते हैं कि जो मैनर होते थे, ठीक है, मैनर होता क्या है, तो अपने पहले इसको समझते हैं फिर मैनर में बताता हूँ क्या होता है। तो ब्लॉक कहते हैं कि मैनर को अपने आप में एक सामंती संस्था नहीं मानते थे। ब्लॉक कहते थे कि ये सामंती संस्था है ही नहीं, उसको अलग तरीके से वो डिफाइन करते थे। मैनर होता क्या है, तो मैनर एक तरह का किला होता है, हवेली होती है, जिसके अंदर में लॉर्ड या स्वामी रहते थे, ठीक है, जिनको सामंत के तौर पर देखा जाता था, ठीक है। तो मैं यहाँ पे ब्लॉक कहते हैं कि जो मेनर है, जो सामंती किला है, वो उसको सामंत मानते ही नहीं थे, सामंती मानते ही नहीं थे, ब्लॉक का ये मानना था, ठीक है। निर्भरता का अगर निर्भरता के गठबंधन के इस व्यापक ढांचे में ब्लॉक ने सामंती समाज के भीतर और आपस में खासतौर पर कुलीन के संगठन के जटिलता या स्वरूप का कृषि निर्भरता की हद और धन भुगतानों की महत्व को काफी अंतर पाया। मतलब देखोगे ना यहाँ पे, तो ये mark block कहते हैं कि जो निर्भरता का गठबंधन था कि किस तरह से गठबंधन आपस में किस तरह से लोग रह रहे हैं। mark block ने ये बोला कि सामंती समाज के भीतर में जो आपस में जो लोग रहते हैं, जो खास तौर पर कुलीन समाज हो, कुलीन गठबंधन हो, ठीक है, उनमें क्या जटिलता का स्वरूप है, आपस में जो गठबंधन हो जटिल है, काफ़ी ज़्यादा कॉम्प्लिकेटेड है। और कृषि निर्भरता, कृषक निर्भरता मतलब जो फार्मर की निर्भरता है किस हद तक धन भुगतान के ऊपर में, कि किस तरह से हमें अपने जो बिल है पे करेंगे, किस तरह से हमने जो कर्जा है, ऋण है उसको पे करेंगे, उसके अंदर में काफ़ी अंतर पाते हैं कि दोनों के अंदर में सेम नहीं है। यहाँ पे कंपेयर कर रहे हैं कुलीन समाज का, ठीक है, और कृषक समाज का, जो सबसे निचला तबका और सबसे ऊंचला जो तबका था, उन दोनों के ऋण को लेकर, उनके समाज को लेकर, उनके गठबंधन को लेकर किस तरह से डिफरेंसेस हैं, इसके बारे में यहाँ पे वो बात करते हैं। इस प्रकार ब्लॉक के लिए सामंतवाद मध्ययुगीन समाज की व्यवस्था की संपूर्ण परिभाषा ना होकर स्थानीय परिघटना के तुलनात्मक अध्ययन की एक विधि रही, ठीक है। वो इसको संपूर्ण समाज की व्यवस्था को मतलब संपूर्ण समाज की परिभाषा ना मानकर वो एक स्थानीय परिघटना के तुलनात्मक अध्ययन की विधि मानते हैं कि किस तरह से इसकी मतलब एक तुलनात्मक अध्ययन किया जा सकता है, वो ये मानकर चलते हैं। ब्लॉक ने इस समग्र ढांचे में समय के साथ साथ हुए परिवर्तन को भी महत्वपूर्ण माना। किस तरह से समय के साथ में चेंजेस आ रहा था उसको भी यहाँ पे लेके ब्लॉक चलते हैं। ग्यारहवीं शताब्दी के मध्य में यूरोप समाज में गहन और व्यापक परिवर्तन आए। ब्लॉक ने दो सामंती कालों को कालों का सिद्धांत प्रतिपादित किया। ब्लॉक का मानना था कि सामंतवाद के दो सिद्धांत है, दो काल हैं, ठीक है, दो टाइम पीरियड है, उसको यहाँ पे डिफाइन किया उन्होंने। कहते कि हालांकि दूसरे सामंती काल ने पहले काल से पूरी तरह नाता तोड़ दिया, दोनों अलग अलग तरीके से थे, जिसमें जीवन के लगभग हर क्षेत्र में गुणात्मक प्रगति दिखाई देती है। मान लो पहले वाला जिस तरह से ग्रो किया, ठीक है, और दूसरे वाले ने जिस तरह से ग्रो किया, दोनों के अंदर में बहुत ज़्यादा अंतर है, ठीक है। तो कहते हैं दोनों अलग अलग तरीके से ग्रो होते हुए दिखते हैं और जीवन के हर लगभग हर क्षेत्र के अंदर में गुणात्मक तौर पर जब हम वहाँ पे देखते हैं कि खासियत क्या चीज़ें थी, तो उसमें काफ़ी ज़्यादा प्रगति दिखाई देती है दूसरे वाले सामंती काल के अंदर में। दूसरे काल में अर्थव्यवस्था विकास हुआ, जनसंख्या में वृद्धि हुई, मानव बस्तियां मजबूत हुई, संचार विकसित हुआ, व्यापार में बढ़ोतरी हुई, शहरों का विकास हुआ, मुद्रा स्थिति में सुधार हुआ और इनके सामाजिक मूल्यों की तंत्र रूप संशोधन हुआ। जो सामाजिक मूल्य था उसका भी तंत्र रूप से संशोधन हुआ। क्लासिकी सामंतवाद जो है पूरा हाश या रूपांतरण के साथ साथ संगोत्रीय समूहों के आकार छोटा होता जा रहा था। इस प्रक्रिया में रिश्तेदारी गठबंधन ढीला पड़ता जा रहा था। प्रगति और विकास के नए क्षेत्रों में व्यक्तियों के उदय का संकेत पहले ही मिल चुका था। लैटिन ईसाई धर्म की स्थापना, भाषाई सम्मिश्रण का प्रक्रिया, रोमन कानून के इनमें फिर से होती रुचि और अंतर्मताधिकार की लगभग लगातार मांग ने अलग अलग अनुपातों में इस प्रक्रिया को आगे बढ़ाने में मदद करी। ठीक है, तो अलग अलग जो चेंजेस हो रहे थे सर, अलग अलग जो चेंजेस हो रहे थे सोसाइटी के अंदर में, चाहे लैटिन भाषा के अंदर में ईसाई धर्म की स्थापना की जाना हो, ठीक है, धीरे धीरे के तरीके से रोमन कानून को फिर से लोगों के लिए रुचिकर बनाना हो, मताधिकार की लगातार मांगना हो, जो अपने अधिकार है उसकी मांग करनी हो, मत वोटिंग की मांग करनी हो, इन सब चीज़ों ने भी कई बार क्या किया कि जो सामंतवाद है उसको बहुत ज़्यादा विकसित किया, ठीक है, उसको ग्रो करने में मौका दिया। ठीक है, यहाँ पे साथ साथ ये भी कहते हैं कि मध्ययुगीन समाज के बारे में mark block का अध्ययन विश्लेषण पहले ही नए नए प्रयासों से बिल्कुल अलग और विशिष्ट था। ठीक है, जब mark block ने इसका अध्ययन किया तो वो पहले से बहुत ज़्यादा डिफरेंट था, ये माना गया यहाँ पर। ठीक है, यहाँ पर कहते हैं परंतु बाद में ब्लॉक और उसके सिद्धांत पर जितने काम हुए उसमें अनुसंधानकर्ताओं ने इस सिद्धांत का व्यापक फेरबदल और संशोधन करने का सुझाव दिया। इतिहासकारों का मानना है कि ब्लॉक ने सामंती समाज में लगातार धीमी गति से हो रहे परिवर्तन का विस्तृत खाका खींचा और इस परिवर्तन के पतन का मूल कारण की चर्चा नहीं की गई है। ब्लॉक ने कभी कभी समाज की प्रक्रिया की अंदरूनी गतिशीलता की बात कही है, पर इस पर ज़्यादा बल नहीं दिया गया। मतलब इन्होंने बोला कि समाज की गतिशीलता अच्छी नहीं है, जो भी है, पर उस पर ज़्यादा बात उन्होंने बोला नहीं है, ठीक है। ढीले का अनुक्रम, राज्य की अटल अवधारणा और वंशानुगत की पुरानी अवधारणा के कारण भी ब्लॉक की आलोचना की जाती है, ठीक है, कि किस तरह से वंशानुगत प्रक्रिया थी, ढीले अटल अवधारणा थी, राज्य की अटल अवधारणा, इन सबको लेकर भी ब्लॉक की आलोचना की जाती है। तो दोस्तों ये पूरा ब्लॉक की मतलब कॉन्सेप्ट था कि उनके हिसाब से सामंतवाद है क्या। इसके अंदर मैं बेसिकली अगर मैं रफली बताऊं तो ब्लॉक कहना क्या चाहते हैं कि ब्लॉक ने जो पहले से चलती आ रही थी, जो कई सारे इतिहास का आधा है, उन्होंने पिरेन की जो अवधारणा थी उसी को लेकर आगे बढ़े कि पिरेन ने ये बोला यही चीज़ ऐसे होगा। तो पिरेन ने बोला क्या, तो आर्थिक तत्वों को महत्व दिया। पर जब हम mark block की बात करते हैं तो mark block ने अलग अलग तरीके से उसको एक्सप्लेन किया, जिसमें एक व्यक्तिगत रिलेशन के बारे में बात करी कि मानव रिलेशन क्या होता है, मानव संबंध किस प्रकार से सामंतवाद के अंदर में, ठीक है, दास किस तरह से रोल करता है, ठीक है, एक गठबंधन जो समाज का गठबंधन होता है, चाहे कृषक का हो, कुलीन वर्ग का हो, वो गठबंधन किस प्रकार से रोल करता है, उनका जो आय का स्रोत है या भू संपदा के ऊपर में अधिकार है वो किस तरह से रोल प्ले करता है। तो इनके ऊपर में mark block ने सामंतवाद को समझाया। यहाँ पे एक चीज आपको और समझना है कि एक आप चलो आप सबके लिए मैं बाद में नेक्स्ट वीडियो जो थर्ड पार्ट होगा उसमें समझा दूंगा। आपके लिए यहाँ पे क्वेश्चन ऑफ द वीडियो एक और मैं छोड़ना चाहूंगा, सामंतवाद और दास में क्या डिफरेंस होता है, सामंतवाद और दास में क्या डिफरेंस होता है, या समानता है तो क्या समानता है, ठीक है, आपको खुद समझ में आना चाहिए। क्योंकि इससे पहले जो टॉपिक मैंने पढ़ाया था सामंतवाद से पहले दास का ही पढ़ाया था कि दास प्रथा क्या है, यूनान में दास प्रथा किस तरह से विकसित हुई, ठीक है, तो आप आप समझ चुके हो कि दास होता क्या है और सामंत होता क्या है, तो दोनों में डिफरेंस क्या है, दोनों के जो अधिकार हैं वो किस प्रकार से रोलो लोगों को इम्पैक्ट करते हैं। दास प्रथा के अंदर में जो सामंत प्रथा के अंदर में जो किसान है और दास प्रथा के अंदर में जो दास है, दोनों के अंदर में क्या डिफरेंस है वो आप मुझे यहाँ पे कमेंट करके बताइए, ठीक है। और आप हमारे किसी भी Social Media platform पे अगर कोई डाउट हो तो वहाँ पे डायरेक्टली जाके पूछ सकते हैं। व्हाट्सएप पे अगर ज्वाइन होना हो तो कमेंट कीजिएगा, मैं लिंक दे दूंगा, वहाँ से डायरेक्टली ज्वाइन कर सकते हैं। अगर इस वीडियो का पीडीएफ चाहिए तो आपको ब्लॉगर पे भी मिल सकता है, गूगल ब्लॉगर पे भी मिल सकता है, साथ साथ में टेलीग्राम ग्रुप में भी मैं डाल दूंगा पीडीएफ को, तो वहाँ से भी आप ये पीडीएफ ले सकते हो। तो friends thank you for watching me, thank you for listening me, bye bye, take care, all the best. और एक रिक्वेस्ट यहाँ पे वीडियो को एंड करते करते मैं यही बोलूँगा कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें, और आपका एक एक सब्सक्राइब करने से, एक एक लाइक शेयर करने से हमें बहुत ज़्यादा मोटिवेशन मिलता है। हमारे दो चैनल हैं, दोनों को सब्सक्राइब कर लें, The E Nub और नब Info, दोनों को सब्सक्राइब करें, जिससे आपको बहुत ज़्यादा बेनिफिट होने वाला है। The E Nub के ऊपर में एमए और कॉलेज से जुड़ी हुई जितनी भी चीज़ें हैं, अपडेट हैं, वो यहाँ पे मिलती जाएंगी, आपको सारा सिलेबस करवाया जाएगा, ठीक है। और नब Info पे IGNOU और आपके कॉलेज से जुड़ी हुई जो भी इन्फॉर्मेशन है, अपडेट है, कोई न्यूज़ है, वो आपको यहाँ पर टाइम टू टाइम मिलता रहेगा। तो friends thank you so much for watching me, thank you so much for listening me, bye bye, take care, all the best.